हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे हों। बच्चों, शुरू करते हैं आज का अध्याय Anuchchhed lekhan, पैराग्राफ राइटिंग। अनुच्छेद निबंध का एक संक्षिप्त स्वरूप है। अनुच्छेद लेखन एक कला है। इसमें कुछ वाक्यों में ही किसी विषय को बहुत सारगर्भित रूप से व्यक्त करते हुए विषय का परिचय, वर्णन और निष्कर्ष सभी कुछ देना होता है। अनुच्छेद लेखन करते समय यह ध्यान रखना चाहिए कि अनुच्छेद एक शब्द सीमा में सरल व प्रभावशाली भाषा में लिखा जाए। इसमें उदाहरणों व भूमिका आदि का वर्णन न करते हुए सीधे विषय का वर्णन करना चाहिए। तो बच्चों, अनुच्छेद जो है वो निबंध का एक छोटा सा रूप होता है। यह एक लिखने की कला है जिसमें हम किसी भी दिए गए विषय पर अपने विचार प्रकट करते हैं। अनुच्छेद के कुछ उदाहरण इस प्रकार हैं। आइए पढ़ते हैं। पहला अनुच्छेद, स्वदेश प्रेम। किसी कवि ने ठीक ही कहा है, जो भरा नहीं भावों से बहती जिसमें रसधार नहीं, वह हृदय नहीं है पत्थर है जिसमें स्वदेश का प्यार नहीं। जननी और जन्मभूमि दोनों को स्वर्ग से भी बढ़कर बताया गया है। माता यदि हमें जन्म देती है तो मातृभूमि हमारा पालन पोषण करती है। जिस भूमि पर हमने चलना सीखा, जिसका अन्न जल खा पी कर हम बड़े हुए, उसका ऋण उतारना आसान नहीं। जिसे अपने देश के गौरव तथा अभिमान का ध्यान नहीं है, वह पशुतुल्य ही नहीं, मृतक के समान होता है। इसलिए प्रत्येक व्यक्ति का कर्तव्य है कि वह अपने देश को सुखी, समृद्ध तथा शक्तिशाली बनाने के लिए कृत संकल्प हो। स्वदेश प्रेम केवल बातों से ही नहीं झलकता, वरन देश के निवासियों के क्रियाकलापों में झलकता है। प्रत्येक व्यक्ति का कर्तव्य है कि अपने देश की तुलना अन्य देशों से करते समय अपने देश को हीन न समझे, अपनी संस्कृति को अपनाएँ तथा देश की गौरवशाली परंपराओं को विस्मृत न करें। हम अपने देश की एकता और अखंडता के लिए काम करें, देश के संविधान का आदर करें तथा संकीर्ण एवं सांप्रदायिक भावनाओं से दूर रहें।
भाषा तथा धर्म हमारे देश की एकता में बाधा बन रहे हैं, इसलिए प्रत्येक देशवासी का कर्तव्य है कि वह इनके प्रति उदार दृष्टिकोण अपनाएँ तथा ध्यान रखें। महजब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना। जिस देश के निवासियों में देशभक्ति की भावना नहीं होती, वह देश कभी प्रगति नहीं कर सकता। जापान का उदाहरण देखो तो यह स्पष्ट हो जाएगा कि देशभक्ति की भावना द्वारा किसी राष्ट्र को किस प्रकार उन्नति के चरमोत्कर्ष पर पहुँचाया जा सकता है। तो बच्चों, इस तरह लिखते हैं अनुच्छेद। दूसरा अनुच्छेद है, बुरा जो देखन में चला। जब कभी मैं किसी व्यक्ति को दूसरे व्यक्ति की बुराई करते हुए देखती हूँ, तब मेरे मन में यह विचार आता है कि कितना सरल है दूसरों में कमियाँ निकालना या बुराइयाँ ढूंढना। हमें केवल बुराइयाँ ही क्यों दिखाई देती हैं, अच्छाइयाँ क्यों नहीं दिखती? क्या बुराई करने वाला व्यक्ति कभी अपने भीतर की कमजोरियाँ या बुराइयों को देखने या ढूँढने का प्रयास करता है? यदि प्रत्येक व्यक्ति दूसरों की कमियों पर ध्यान न देकर आत्मचिंतन करे तो वह पाएगा कि वह स्वयं भी बुराइयों का पुतला है। परंतु ऐसा केवल ज्ञानी व्यक्ति ही कर सकते हैं। साधारण व्यक्ति को अपने भीतर केवल गुण ही दिखाई देते हैं, वह अपनी प्रशंसा व दूसरों की बुराई करते नहीं थकता। यदि हम अपनी कमियों को पहचान कर उन्हें दूर करने का प्रयास करें तो हम देखेंगे कि संपूर्ण समाज स्वयं सुधर जाएगा। दूसरों में बुराइयाँ या अवगुण ढूंढना सबसे बड़ी बुराई है। इसीलिए संत कबीर ने कहा है, बुरा जो देखन मैं चला, बुरा न मिलिया कोई, जो दिल खोजा आप ना, मुझसा बुरा ना होए। बच्चों, आपने देखा किस तरह अगर हम किसी की बुराई करेंगे तो हम अपनी ही बुराई करते हैं। इसलिए दूसरों की बुराई करने से अच्छा है अपने अंदर की बुराइयों को ढूंढें और उसे सुधारें। आइए पढ़ते हैं आगे तीसरा अनुच्छेद, बूंद बूंद से घट भरे। पल पल से हमारा यह जीवन बना है, इसमें प्रत्येक क्षण का महत्व है। कविवर पंत जी के शब्दों में, हो बूंदे अस्थिर लघुतर सागर में बूंदे सागर, अर्थात लघु चंचल बूंदों से ही विशाल सागर बनता है। इसी प्रकार बूंद बूंद से घड़ा भर जाता है। बूंद अपने एकाकी रूप में कोई अस्तित्व नहीं रखती, परंतु जब असंख्य बूंदें एकत्र हो जाती हैं तो उनमें केवल घड़ा ही नहीं भरता, बल्कि समुद्र का भी जन्म हो जाता है। कहने का अभिप्राय यह है कि सीमित के भीतर असीमित की सत्ता विद्यमान है, जो एक में है वही अनेक में है। एक धूलिकण की अपनी कोई अस्मिता नहीं, किंतु जब अपरिमाण और विशाल धूलिकणों का एक स्थान पर एकत्र होता है, तब उसी को पर्वत की संज्ञा से अभिहित किया जाता है। अलग अलग व्यक्तियों की शक्ति क्षीण हो सकती है, परंतु जब ये इकाइयाँ संगठित हो जाती हैं तो राष्ट्र रूपी वट वृक्ष का निर्माण होता है। मधुमक्खियों द्वारा शहद की एक एक बूंद को एकत्र करने पर उसके द्वारा संचित मधु का सेवन करके सभी प्रसन्न होते हैं। इसलिए हमें भी थोड़ी थोड़ी पूंजी का संचय करना चाहिए। आइए बच्चों पढ़ते हैं अगला अनुच्छेद, सादा जीवन उच्च विचार। आज का युग फैशन प्रियता, प्रदर्शन प्रियता तथा बनावटीपन का युग है। आज चारों ओर फैशन तथा बाहरी तड़क भड़क का बोलबाला है। ऐसी स्थिति में जो लोग सादगी युक्त जीवन जी रहे हैं, उन्हें दकियानुसी तथा गवार तक कह दिया जाता है। फैशन तथा दिखावा आज के युग की अनिवार्यताएँ बन गई हैं। आज व्यक्ति के सम्मान का आधार रुपया, पैसा, धन, संपत्ति के साथ साथ दिखावा, बाहरी तड़क भड़क, वस्त्र आदि के आधार पर किया जाता है, जबकि व्यक्ति का सम्मान उसके गुणों के आधार पर किया जाना चाहिए। अनेक महापुरुषों के जीवन से यह भली भांति स्पष्ट हो जाता है कि जो व्यक्ति जितना अधिक शिक्षित, विद्वान या महान होता है, वह उतना ही विनम्र तथा सादगी पसंद होता है। महान व्यक्तियों का सम्मान उनके वस्त्रों के आधार पर नहीं, बल्कि उनके गुणों के आधार पर किया जाता है। प्रदर्शन या दिखावे का सहारा तो प्रायः गुणहीन या मूर्ख व्यक्ति लिया करता है। थोथा चना बाजे घना तथा अधजल गगरी छलकत जाए जैसी कहावतों में इसी भावना को उजागर किया गया है। Mahatma Gandhi, Lal Bahadur Shastri, doctor Rajendra Prasad, Mother Teresa, Baba Amte आदि का जीवन कितना सादगी युक्त था। हमें उनसे प्रेरणा लेनी चाहिए तथा दिखावे के स्थान पर उच्च विचारों पर ध्यान देना चाहिए। आइए पढ़ते हैं आखिरी अनुच्छेद, विज्ञान वरदान या अभिशाप। विज्ञान ने मनुष्य को अनेक सुख सुविधाएँ प्रदान की हैं, परंतु साथ ही साथ अनेक अभिशाप भी दिए हैं। विज्ञान के बल पर मनुष्य ने धरती, आकाश, अंतरिक्ष, पर्वत, सर्दी, गर्मी आदि पर काबू पा लिया है।
मनुष्य ने सुख सुविधा की अनेक वस्तुओं के आविष्कार किए, परंतु औद्योगिक कचरे से नदियों, समुद्रों, तालाबों का पानी प्रदूषित कर दिया। पेड़ पौधे जिनसे वायु, पुल, सब्ज़ी, लकड़ी तो बनाए, परंतु उनसे फैलने वाले विषैले धुएँ पर ध्यान नहीं दिया। इसका दुष्परिणाम यह हुआ कि मौसम में अचानक बदलाव आने लगा, समुद्र का आकार बढ़ने लगा है। हमारे चारों ओर प्रदूषण ही प्रदूषण है। वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, मृदा प्रदूषण आदि। प्रदूषण बढ़ने का मुख्य कारण जनसंख्या में अत्यधिक वृद्धि है, यानी जनसंख्या का ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ना ही प्रदूषण का एकमात्र कारण है। जनसंख्या बढ़ने से रहने की जगह, रोटी, व्यवसाय आदि भी अधिक चाहिए, इसलिए वनों का कटना तथा कारखानों का बढ़ना जारी है। बच्चों, आशा करती हूँ कि आपको सभी अनुच्छेद समझ आ गए होंगे और आपको यह भी ज्ञात हो गया होगा कि किस तरह अनुच्छेदों को लिखा जाता है। आशा करती हूँ कि आपको यह अध्याय भी समझ आ गया होगा। इसका अभ्यास आप स्वयं कीजिएगा।